दोस्तों, हाल ही में रिलीज़ हुई सम्राट Prithviraj मूवी को दर्शकों द्वारा काफ़ी पसंद किया जा रहा है। Akshaykumar की इस मूवी ने भारतीय इतिहास के उस अध्याय के बारे में सबको जानकारी दी है जिसको अमूमन इग्नोर किया जाता है। हम सबको मोहम्मद घोरी के बारे में तो पता होता है, पर उन PrithvirajChauhan के बारे में पता नहीं होता जिन्होंने तराइन के पहली लड़ाई में मोहम्मद घोरी को बहुत ही बुरी तरह से हराया था, और शायद हम उनके बारे में जानते ही नहीं। अगर दोस्तों, आप सभी ने हिंदी महाकाव्य PrithvirajRaso के बारे में सुना ही होगा। इस ग्रंथ में PrithvirajChauhan के जीवन और चरित्र का वर्णन किया गया है। इस ग्रंथ के रचयिता थे PrithvirajChauhan के बचपन के मित्र तथा उनके राजकवि chandbardai. जिन्होंने इस मूवी को देखा है उनको पता होगा कि इस मूवी में इस किरदार को बहुत ही खूबसूरती से निभाया है सोनू सूद ने। दोस्तों, chandbardai को हिंदी साहित्य के आदिकालीन कवियों में शामिल किया जाता है। उनका जन्म वर्तमान पाकिस्तान के लाहौर में हुआ था, लेकिन उनका अधिकांश समय दिल्ली में महाराज Prithviraj के साथ बीता था। वे युद्ध क्षेत्र में भी Prithviraj के साथ रहते थे। chandbardai की रचना PrithvirajRaso को हिंदी का सबसे बड़ा ग्रंथ और पहली रचना कहा जाता है। Raso की रचना महाराज Prithviraj के युद्ध वर्णन के लिए हुई है। इसमें उनके वीरतापूर्ण युद्धों और प्रेम प्रसंगों का कथन है। अतः इसमें वीर तथा श्रृंगार दो ही रस है। इसमें दस हजार से अधिक छंद है और तत्कालीन प्रचलित छह भाषाओं का प्रयोग किया गया है।